क्या आप अपनी तन्हाई अकेले पन और रूखी फीखी जिन्दगी से बेजार हैं और इसको सोशल मीरिया की दोस्तियों और वास्तों और राप्तों की मदद से कम करना चाते हैं अगर आपका जवाब हा में हैं तो जरा ठहरिये क्या आप जानते हैं कि अजनबियों पर भरुसा करना आपकी जिन्दगी की सबसे बड़ी गलती हो सकती है और कोई आपको जस्बाती सत्मे के साथ साथ माली और कभी कभी जाली नुकसान भी पहुचा सकता है आईए एक सचे वाक्य से कुछ सबक सीखते हैं एक मालदार और आसुदा हाल खातूं जो बहरून मुल्क में रहती थी मगर गुनियादी तोर पर पाकिस्तानी है तकरीबन नौ साल से वो बेवगी की जिन्दगी गुजार रही है और अपने प्रोफेशन और पर्सनल जिन्दगी से बहुत ही कुछ है और खातूं वक्त गुजारने के लिए फेस्बुक पर लोगों से दोस्ती करने का और वक्त गुजारने का एक अच्छा जरिया समझती है इस दोरान वो एक ऐसे शख्स की फ्रेंड रिक्वेस्ट कबूल कर बैठती है जो फेस्बुक पर बहुत ही मशूर था और इसका अकाउंट से बहुत मुक्तलिफ मौजवात पर रिसर्च और हैरान कुन तेकिकात पढ़ने को मिलती रहती थी फेस्बुक का वो दोस्त अपने दुरुस्त नाम और प्रोफाइल पिच्चर के साथ अपना अकाउंट हैंडल करता था इसने कभी अपनी तसावी शेयर नहीं की मगर ये कोई इतनी एहम बात नहीं थी कि इस पर शक किया जाए खातूम की बाची आहिस्ता आहिस्ता बढ़ती हुई मजीद मदरान शादी की मकाम तक आ पहुची क्योंकि वो उम्र की उस हिस्से में थी जहां बच्चों की तलब और उमीद होती है और दूसरे फरीग को भी बच्चों वगेरा से कोई दिल्चस्पी नहीं थी लहाजा इन्हों ने तैय किया कि वो एक दूसरे को मौार्च जजबाती रफाकत देने के अर्ज से शादी करते हैं किस्सा मुक्तसर पाकिस्तान आने पर इनकी शादी हो गई और श्कुर अर्सा खुजारने के बाद खातून बहरून मुल्क चली गई ताकि शोहर के काख़ात और इमिगरेशन प्रोसेस मुकंबल करके इसे बुला सके इस सिलसले में जब काख़ात की जाच परताल हुई तो मालूम हुआ कि मौसुफ की डिगरी जाली थी और वो सिर्फ इंटर पास है और ये जनाब बेरोजगार भी थे और इस एहलियत पर इनकी बहरून मुल्क में मुलाजमत का मिलना नमुम्किन था खातून ने इस बारे में इन से पूचकच की तो मजीद कई बाते सामने आई इन साहब ने ये सारा ड्रामा नाशनलिटी हासिल करने के लिए रचाया था और मकस्द मालदार खातून के असासाजाद पर जिन्दगी को सहल करना था और उनकी पेंशन से ऐश करना था खातून के मताबक वो शादी से कबल एक साल तक धाई सो डॉलर महाना इसको देती रही इसके अलावा तकरीबन आठ हजार डॉलर खर्ची करके वो कराची के इगनिजी हॉस्पिटल में इसका डिस्क ऑपरेशन भी करवा चुकी है मगर इस शख्स का लालच मजीद से मजीद बढ़ता गया और इनका कहना है कि ये शख्स ना सिर्फ लालची जोटा बलकि कई कई किस्म की बुराईयों में भी मुप्तिला है और फेस्बुक पर बहुत सी ओर्टों के साथ फ्लर्टिंग करने का आदी है मौसूफ को गयर फित्री तालुकाद और दूसरी सरगर्मियों से भी रुख्बत है इस सारी हकीकत के सामने आने के बाद खातून ने अपने वकील को इमिगरेशन प्रोसेस से रोग दिया और खुला के लिए केस फाइल कर दिया यहां ये बात वाजी कर दूँ कि कातून निहाइती सुल्जी हुई खराने से तालुक रखती थी और खुद भी तालीन याफता थी इस वाकिय से सीखें और जान लें कि फेस्बुक पर जो जैक आफ ओल ट्रेट्स दिखते हैं वो हमेशा सही नहीं होते उनसे आप दोस्ती ना करें और जो आपको मुतासिर करें जरूरी नहीं कि वो सही हो तो प्लीज आप इनके चुंगुल में फसने से होश्या रहें इनसे बेतकलुफ ना हो और एक डिस्टेंस मेंटेन करें और अपनी हर बार इन जैसे लोगों से शेयर ना करें जाली नामों और आईडी से दूर रहें ऐसे लोगों की रिक्वेस्ट कबूल ना करें किसी को माली इंदाद करने से और रिष्टे बनाने से परहेस करें झाली नामों की रिस्टेंस